Hello everyone, आईए देखते हैं, आज का Divine Message आपके लिए क्या है? Divine आपको क्या guide करना चाहते हैं आज के दिन में? हमारे पास card आया है, Freedom of Soul Expression. You may be holding back from expressing yourself out of fear of losing और upsetting someone around you. You, आपको clearly ये message दिया जा रहा है, कि आपको, अपने आपको free spirit सोचना भी पड़ेगा, feel भी करना पड़ेगा, और खुद को prioritize भी करना पड़ेगा. कभी कभी हमारे साथ में क्या होता है, कि हम सामने वाले की बहुत इज़त करते हैं, या हम कुछ चीजों को लेकर बहुत ज़्यादा बंधा हुआ feel करते हैं, तो चीजों को hold back करने की खुशिश करते हैं, कि नहीं यार, हम नहीं बोलेंगे, जिसकी वज़े से हमारी खुद क जो energy है, वो drain होने लगती है, या तो इज़त की वज़े से, या चीजों को ये judge करने की लोग क्या कहेंगे, ऐसा है, वैसा है, आपको ये कहा जा रहा है कि अपने आपको free छोड़िए, अगर आप अपने एक सही रास्ते पर हैं, आपके mind, body, soul से एक आवाज आ रही है, then go for it क्योंकि वो जो आवाज है, वो परमात्मा की शक्ती की आवाज है, वो divine calling है, कि आपको चलना है उस रास्ते पर, रास्ता मुश्किल हो सकता है, संक्रा हो सकता है, challenging हो सकता है, आपके उपर questions raise करने वाला हो सकता है, even, क्योंकि जब आप पुराने thought process को, पुराने old patterns को break करते ह आप बुरे बन जाते हैं, लेकिन यहाँ पर दुनिया में जो भी चीज़े set की गई है, rules बनाए गई है, regulations बनाए गई है, कितने लोग जानते हैं कि उसके बाद क्या होता है, या क्या वाकई में उसके बाद ऐसा होगा, कोई भी नहीं जानता है, तो ऐसे में कुछ भी अच मनुष्य की आत्मा से आने वाली आवाज, आप देखिए, इस living world में भोग योनी हैं, जिसमें सभी species आ जाते हैं, कर्म योनी में मनुष्य आ जाता है, एक चीज़ common क्या है सब में, सेम टाइम पर भूख लगती हैं, खाते हैं, पीते हैं, respirate करते हैं, excretion करते हैं, reproduction करते है ये common है, सिर्फ इतना ही common है, कि पेट भरा होना चाहिए, प्यास लगिए तो पानी मिल जाए, सोने के लिए चाहिए, बाकी जितनी भी materialistic चीज़े हैं, जहां पर emotions जुड़े हैं, इविन आप notice कर सकते हैं, emotions में भी प्यार सबसे जादा, रुप्या पैसा, पढ़ाई लिख एक एक चीज़ जो materialistic world में जड़ों तक जुड़ी हुई है, वो सिर्फ created है मनिश्य के द्वारा, लेकिन आप इससे बहुत उपर उठके देखेंगे, तो हर किसी के अंदर आत्मा का वास है, जीव चल ही रहा है क्योंकि उसके अंदर जो संचार है, वो परमात्मा की शक्ती के द्वारा हो रहा है, तो अगर आप अपनी चीज़ों को पीछे खीचने के कोशिश कर रहे हैं, खुद को express नहीं कर रहे हैं, डर के चलते, आप ये रिष्टा खो देंगे, आपके साथ ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, आपके आसपास के लोगों की वज़े से, और मात्मा की अवास को सुनिया और अपने लिए स्टांड लेजे, बहुत कुछ डिफरेंट हो जाएगा, आप कॉर्नर्ड हो सकते हैं, आपको लोग उल्टा सीधा बोल सकते हैं, लेकिन जिसने ये सृष्ट्री बनाई है, उसकी नजर में आप सही हैं और बाकी सब गलत हैं, वो सब जानते थे कि पांडव सही हैं, लेकिन वो ये कहते थे कि उन्होंने नमक खाया है, हस्तिनापुर का तो ऐसा है, वो साथ देंगे कौर्वों का, लेकिन सब के सब मारे गएं, क्योंकि वहाँ पर अधर्म था, वो जानते थे गलत हैं, लेकिन कुछ चीजों को वो पर है, इससे विपरीत आप कुछ लोगों को सैटिस्फाइ कराने के लिए, अपने आपको थोड़ा सा अच्छा बनाने के लिए, दिखाने के लिए कर रहे हैं, पर ये चीज़ें पर्मनेंट नहीं हैं, ये चीज़ें आज नहीं तो कल फिर आपके सामने आके खड़ी हो ज उठाना, अवैर करना चीजों से, माइंड बॉडी सोल से आपको अलाइन करना, अगर आप उस रास्ते पे चल पड़ेंगे, आप अकेले बेशक होंगे, लेकिन जिस वक्त आप बैलेंस होंगे, बाकि सब आपको सही समझने लगेंगे, और आप खुद में बैलेंस हो जाए इसलिए हमेशा अपने सोल को एक एकस्पेंशन की तरफ लेकर जाएए, जो भी मन में आ रहा है बोल दीजे, खाली रखी अपने मन के दरपन को, जितना भरा रखेंगे, उसमें आप किलस्ते ही रहेंगे, टेंशन पर टेंशन, वो चीज़ ट्रिगर करती रहेगी, अंटिल वो वहाँ भी लग रहे है, वो वहाँ भी लग रहे है, आपको हर्ट कर रहे है, चार्चर लोगों को ओर हर्ट कर दे रहे हैं, लेकिन उसका सीदह से क्या है? उसको कट करके रिमूज करना। बिल्कुल इसी तरीके से लाइफ में कुछ ऐसी चीज़े हो जाती है हमारे साथ में जहाँ पर हमें action लेना पड़ता है क्योंकि समय की requirement है अब नहीं तो कब अगर वो चीजे long run में आपके साथ होती हा रही है आप 10 साल से बरदाश्ट कर रहे हैं 500 बार आपने देख लिया this is the high time की आप stand लें खुद की mind body soul को follow करें और अपने soul के expansion को बढ़ाए spiritually और ज्यादा alignment में आए ठीक है so guys ये थी divine की आज की guidance hope is reading से आपको guidance मिली होगी अपना बहुत ज्यादा खयाल रखे है thank you so much, bye bye, take care